अपको स्वागत है कॉमर्सी पार्ट शाला में और जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं मैं आपको बताने वाला हूँ कि प्रैमरी डेटा और सेकेंटी डेटा में क्या अंतर होता है और दोनों को क्या डेफिनेशन है कि इस विडियो लेक्शर के माधियम से मैं आया तो आप से ये सवाल पूछा जा सकता है ठीक है तो लेक्शर स्टार्ट करते हैं उसके पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्स्राइब कर दिजिए और बेल एकर दबा दिए तक आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन स बहुत सारे questions का अपने चैनल के playlist में डाले हुए हैं आप playlist में विजिट कीजिए हमारे चैनल का playlist में विजिट कीजिए और आपको subject wise मतलब IPO1, IPO2, MCO1, MCO2, MCO3, MCO4 मतलब M-com के सारे papers और B-com के सारे papers सारे papers का एक अलग-अलग प्लेलिस्ट बना हुआ है, अलग-अलग इंडिविजल प्लेलिस्ट बना हुआ है, जहां पर आपको विडियो जाएंगी, उस सब्जेक्ट से रिलेक्टर, जितने भी मैं बना पाया हूँ, आप वहां पर उन सारे वीडियो को वाच कीजिए, और डेफिनेटली आपका एक्साम जो है वह बहुत अच्छा जा हागआगा अगर उन सारे वीडियो को वाच केरेंगे तो, ठीक है, तो आगे लेक्र स्टार करते हैं, यह कहना था, लेक्र स्टार्ट करते हैं, यह रिले डेटा कीजम्र से कहते हैं the source happens to be primary if the data is collected for the first time by you as original data अब देखो यह जो सोर्स है इसको हम प्रैमरी तभी बोलेंगे इस सोर्स हम प्रैमरी तभी बोलेंगे जब डेटा को पहली बार क्लेक्ट किया गया होगा आपके द्वारा आपके काम के लिए तो फिर हम उसे औरिजिनल डेटा कहेंगे ठीक ना एक ऐसा टेटा जो कि मैंने पहली बार क्रेक्ट किया है I mean collect किया है correct किया है मैंने गलती से कह दिया था collect किया है ठीक है तूसरे हम कहेंगे औरिजिनल डेटा या फिर प्रैमरी डेटा on the other hand if you are using data which has been collected classified analyzed by someone else then such data is known as second data तो बहुत ही आसान भाषा में इसको बताने की कोशिश की गई है कि अगर दूसरे तरफ अगर आप उस डेटा का इस्तेमाल करने हैं जिसको पहले ही collect कर लिया गया था उसको classify किया गया या फिर किसी को इनलाइस किया गया किसी और के दुआर और आप उस data का इस्तेमाल करते हैं तो फिर वो second data कहलाएगा मैं जैसे आपको एक example देता हूँ कि आप suppose आज market में गय और इस lockdown में आपने देखने की कोशिश की कि market में कितनी गाडिया जो है एक घंटे में एक जगा से दुसरे जगा तक गई मतलब आपके नजोरों के सामने इसे cross key, right? तो आपने ये note down किया, suppose तो ये जो data आपने एक सप्ता का data आपने चेक किया और आपने चेक करने की कि किस दिन जो है गाडियों के आवाजाही जो है वो ज्यादा थी, और किस दिन काफी कम थी, तो ये जो आपने data कलेक्ट किया ये पहला data है उसको हम primary data कहेंगे, लेकिन कई सालों बाद, या फिर कुछ दिनों बाद, suppose कोई एक और व्यक्ति जो है, उसी चीज को वापस से मतलब चेक करना चाता है, जो चीज को आपने चेक किया था, तो वो प्राक्टिक्लर उस जगह पे नहीं गया, उसे खुद जाकर के नहीं किया, बलकि आपनी जो data क किया था, उसी डेटा का इस्तेमाल करके वो कुछ अपने काम को आगे बढ़ाया, है तो जो आपने किया था, वो आपका ओरिजनल डेटा था, बड़ जो दूसरे वक्ति था, जिसने आपके डेटा को एक्सिस किया, वो जो है हमारा सेकेंडी डेटा कहलाएगा, ठीक है, तो for instance, national income data collected by government of India, by government in a country, is primary data for that government, but the same data becomes secondary for those research workers who use it later, ठीक है तो यहाँ पे for instance, example की बात की जा रहे है, कि सपोज national income data collect किया गया किसी भी country के government के द्वारा, तो वो जो data होगा, वो primary data होगा, लेकिन जब बाद में लोग, मतलब researcher जो होँगे, उस data को अनलाइज करेंगे, जिसको government of India ने पब्लिश किया है, तो फिर वो सेकेंडी डिटा केलाएगा, ठीक है, वी में थस स्टेट बाद ने शेप ऑफ रहे हैं जो है, तो यह बात बुली जा लिया है कि इसे हम यह जो है, कह सकते हैं कि जो प्राम्री डिटा होता है, वो रहे होता है, जिसको इस्तेटिकल में का इस्तेमाल करके उसको जो है, इस्तेमाल करके उसको जो है, इसमें चानकारी निकाली जाती है, जिसके उपर अनलिस किया जाता है, जिसके उपर अनलिस किया जाता है, अध रहे होता है, क्योंकि उसका इस्तेमाल जो हो चुका होता है, या फिर उसमें हम और ज्यादा स्ट उसमें और भी जादा जो है जानकरिया निकालने की कोशिश करते हैं तो यह छोटा सा हमारा डेफिनेशन था मिनिंग था प्रैमिर डिटा और सेकेंड डिटा गा आई होब कि आपको काफी पसंद आया होगा कुछ बाते में और आपको बताना चाहूंगा कि मैं आपको डिरेक्ली बुक्स के माध्यम से पढ़ा रहा हूँ तो कई लोगों को मेभी साहथ ऐसा लग सकता है कि मैं सिर्फ रीड करके आपको ट्रांसलेट कर रहा हूँ है थो आपके पुछै जाते है लोगों के ल Li Serkin आपके शेर कीजी और हमारे चानल को सब्सुराइब कर लीजिए शुक्रिया थानक्यों टिक क्या रायंड बबाय și ठामी जेए